दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat में आपका स्वागत है। एक जुमला बहुत पहले सुना जाता था, चाल चरित्र और चेहरे वाली पार्टी। कभी कहा जाता था पार्टी विद डिफरेंस। जुमले उछालने में इस पार्टी का, इस परिवार का कोई जोड़ नहीं है, नो डाउट। तो इस बार पार्टी विद डिफरेंस, चाल चरित्र चेहरे वाली, अनुशासन वाली पार्टी बहुत बुरी तरह फंस गई है। और ये छोटे मझोले नेताओं के चक्कर में नहीं फंसी है इस बार। इस बार टॉप नेताओं के, टॉप नेताओं जो सबसे महाबली इस पार्टी में हैं, इस परिवार में हैं, उनके बीच में फंस गई है। जी, मैं मोदी और योगी की बात कर रहा हूं। मोदी और योगी की जो एक, हम इसको लड़ाई तो नहीं कहेंगे, लेकिन बड़ी दिलचस्प जो एक स्थिति पैदा दोनों के बीच हुई है, वो संघ परिवार उनको सुलटाने में लगा हुआ है। कैसे ये मामला सुलझे, कैसे ये मामला सुलटे, और तरह-तरह के पैंतरेबाजी हो रही है। योगी जी महाराज लखनऊ से कुछ करते हैं और यहां पर जो दिल्ली है, मोदी, शाह और नड्डा साहब की जो पूरी की पूरी जो टीम है वो कुछ और करती है। संघ परिवार अपने दो दो तीन तीन बड़े नेताओं को लखनऊ भेजता है, कोई तीन दिन मीटिंग करता है, कोई दो दिन मीटिंग करता है, लेकिन फिर भी बात नहीं बनती। तो कुछ तो ऐसी बात है, क्योंकि कल्याण सिंह उमा भारती का यह मामला नहीं है कि जो चाहे वो फैसला कर लिया जाए। ये मसला है योगी महाराज का। और आप योगी महाराज को अगर समझते हो कि सिर्फ वो एक मठ के मठाधीश हैं, तो सिर्फ यही बात नहीं है, उनके पीछे एक ताकत और भी है मठ के अलावा, और उनका मठ भी बहुत बड़ी ताकत है। नेपाल से लेकर गोरखपुर तक और भी देश के कई हिस्सों में उस मठ के पास बहुत कुछ है, उसके पास बहुत बड़ी ताकत है। लेकिन साथ में उत्तर प्रदेश के एक समाज विशेष की उनको एक बड़ी हैसियत के साथ उनको समर्थन भी है। और ऐसी हैसियत लोग बताते हैं कि राजनाथ सिंह जी की भी नहीं हुई थी जब वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। जो योगी महाराज ने, जिनकी कोई जात बिरादरी तो नहीं होनी चाहिए थी उस धार्मिक अंदाज से अगर बात की जाए तो, लेकिन जो उत्तर प्रदेश का एक समुदाय विशेष है उसमें उनकी पकड़ निश्चित रूप से पहले के सभी नेताओं से ज्यादा मानी जा रही है। तो अब क्या करें? एक तरफ चौदह परसेंट, दूसरी तरफ छह या सात परसेंट, लेकिन ये छह और सात परसेंट मिलकर दूसरे समुदायों से बड़ी ताकत बनते हैं, खासकर ईस्टर्न यूपी में।
और 2012 नहीं भूला जाना चाहिए, जब जब योगी महाराज ने BJP और RSS दोनों को धमकी दे दी थी कि अगर उनको वाजिब सीटें नहीं मिली तो इस टर्न यूपी में उनकी hindu vahini अलग से चुनाव लड़ेगी, और अंत में संघ परिवार और BJP को सरेंडर करना पड़ा था। तो ये वो ये वो योगी महाराज हैं। और अब लेकिन बाजी कैसे कोई हारे हो, खासकर टॉप पोजीशन पर जो बैठा है। तो नरेंद्र मोदी जी और शाह साहब और नड्डा जी वो भी कोई झुकने वाले, सरेंडर करने वाले लोग नहीं है, क्योंकि मसला 2024 का भी है। यह सिर्फ 2022 का मामला नहीं है कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री कौन बनेगा अगर पार्टी जीत पाई तो। यह मामला 2024 तक जाएगा कि अगर उत्तर प्रदेश में कामयाबी हासिल हुई योगी जी को उनकी अगुवाई में, तो बे बिल्कुल किसी शक के बगैर वो 2024 में भी अपना दावा ठोंक सकते हैं नेशनल लीडरशिप के लिए। और गेरुआधारी एक मठाधीश को कौन जाने संघ परिवार उसी को मान ले। जब हिंदुत्व के आधार पर ही राजनीति होनी है, मंदिर मस्जिद के नाम पर ही अगर भारत की राजनीति को चलाना है, तो संघ परिवार के लिए आखिर एक गेरुआधारी क्यों नहीं पसंद आएगा? तो ये एक बड़ा मसला है, इसलिए काट अभी से शुरू हो गई है। और आज जो एक बड़ा फैसला हुआ है दोस्तों, वो फैसला है कांग्रेस पार्टी में बड़े पदाधिकारी रहे, केंद्रीय मंत्री रहे Rahul Gandhi, जो लिबरल चेहरा माने जाते हैं कांग्रेस पॉलिटिक्स के, उनके सबसे विश्वास पात्र दोस्तों में से एक Jitin Prasada, शाहजहांपुर से फॉर्मर कांग्रेस एमपी, वो भारतीय जनता पार्टी में आज शामिल हो गए और उन्होंने नरेंद्र मोदी जी की बेशुमार तारीफ की। उन्होंने वैश्विक नेता बताया, उन्हें बताया कि कैसे वो भारत के एक तरह से भाग्य विधाता हैं। उन्होंने राजनीति का एक नया द्वार खोला है, उन्होंने देश की सेवा की है, वगैरह वगैरह। और Jitin Prasada ये कोई साधारण आदमी नहीं है। इनकी बैकग्राउंड अगर आप देखें, कांग्रेस के एक जमाने में बहुत टॉप लीडर रहे और इंदिरा गांधी जी और राजीव गांधी के भी करीब रहे। जितेंद्र प्रसाद के ये सुपुत्र हैं। जिस तरह सिंधिया साहब माधवराव सिंधिया के पुत्र थे और ज्योतिरादित्य सिंधिया Rahul Gandhi के बहुत नजदीकी थे, जो चले गए BJP में। अब ये घटना उसकी पुनरावृत्ति हुई है कि Jitin Prasada BJP में चले गए। क्यों चले गए? Jitin Prasada बहुत पहले से जाना चाहते थे, लेकिन कुछ न कुछ हो जाता था जिससे कि मामला अटक जाता था। BJP भी बहुत इंटरेस्ट नहीं ले रही थी क्योंकि उसको मालूम था कि इनके पास कुछ है नहीं, दम नहीं है।
और जिस ब्राह्मण समुदाय पर ये अपना समर्थन होने का दावा करते हैं, उस पर तो RSS और BJP का अब एक छत्र राज है। तो इसलिए RSS BJP को बहुत परवाह नहीं थी Jitin Prasada जैसे नेताओं को कि कैसे और क्यों उनको अपनी पार्टी में लें। लेकिन योगी महाराज बनाम मोदी जी की जो इस वक्त गुत्थम गुत्थी चल रही है, राइट, सियासी गुत्थम गुत्थी, उसमें मोदी, शाह और नड्डा की जो तिकड़ी है, इसको लगा, ये तीनों जो बड़े नेता हैं पार्टी के, इनको लगा कि इसी वक्त ये मौका है जब Jitin Prasada को बुला करके पार्टी में शामिल कराया जाए। और गोयल साहब रेल मंत्री, उनकी आ, उनकी सदारत में Jitin Prasada ने पार्टी की सदस्यता ले ली। Jitin Prasada वो व्यक्ति हैं, पहले बता दूं, ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। योगी महाराज जब मुख्यमंत्री बने थे तो 2017 के अप्रैल में ही, जस्ट बनने के एक महीने बाद, उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प काम किया। वो काम क्या था? उन्होंने दस पंद्रह पंद्रह बल्कि पंद्रह लोगों की जो आ, जो आ, कथित महापुरुष हैं, उनके नाम पर जो छुट्टियां उत्तर प्रदेश में मायावती जी और अखिलेश यादव और मुलायम सिंह की सरकारों ने समय समय पर दिए थे, कल्याण सिंह की भी सरकार उसमें शामिल रही होगी, उन तमाम छुट्टियों को जो ऑफिशियल हॉलिडे बना गया बना दिया गया था, सरकारी छुट्टियां, उनको रद्द कर दिया। उसमें जो छुट्टियां रद्द की उसमें एक एक छुट्टी थी परशुराम जयंती की भी। और अब ये छुट्टी किस कोटि की थी वह एक अलग प्रश्न है, मैं इस पर नहीं जाऊंगा। लेकिन परशुराम जयंती परशुराम जयंती पर जो छुट्टी कैंसिल हुई, उससे उत्तर प्रदेश का जो ब्राह्मण समाज है वो अचानक बहुत नाराज हो गया योगी महाराज से। अभी मुख्यमंत्री पद पर उन्होंने अब शपथ ही ली थी, बहुत नाराज हो गया। Jitin Prasada कांग्रेस के बड़े नेता होने के साथ साथ उन्होंने ब्राह्मण सभा की ओर से बयान भी दे डाला। और यही नहीं, 2017 से लेकर 2020-21 तक वो लगातार बयान देते आ रहे हैं कि परशुराम जयंती पर जो स्क्रैप की गई थी ऑफिशियल हॉलिडे, योगी जी उसको रिवाइव करें, उसको फिर से वापस करें, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। तो वही Jitin Prasada जो योगी महाराज के खिलाफ मोर्चा खोले हुए थे परशुराम जयंती के नाम पर, उनको RSS की सहमति से भारतीय जनता पार्टी ने शामिल कर लिया है BJP में। तो अरविंद शर्मा जो पूर्वी उत्तर प्रदेश के भूमिहार समुदाय से आते हैं, आईएएस अफसर हैं, मोदी और शाह के बड़े करीबी हैं, रिटायर्ड आईएएस अफसर हैं, उनको अगर डिप्टी चीफ मिनिस्टरशिप पर शपथ नहीं दिलाई योगी महाराज ने, तो क्या अब Jitin Prasada को कोई महत्व का पद मिलेगा उत्तर प्रदेश सरकार में? ये बड़ा यक्ष प्रश्न है। तो अभी जो Jitin Prasada को शामिल कराया गया है, उसका जो राजनीतिक जो उसकी जो गतिशीलता है, उसका जो राजनीतिक गत्यात्मकता है, वो ये है कि कैसे बैलेंस किया जाए ब्राह्मण समाज को, जो 14 परसेंट बताया जाता है, जबकि राजपूत समाज, क्षत्रिय समाज छः सात परसेंट है। तो एक और आज फैसला हुआ है ब्राह्मण समुदाय को, शायद लोग कह रहे हैं, उत्तर प्रदेश में लोग कह रहे हैं कि ये ये जो पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट होते हैं इसके पीछे भी बहुत सारे समुदायों को एपीज करने या खुश करने की पॉलिटिक्स होती है। मैं नहीं जानता कि इसमें कितनी सत्यता है, लेकिन अनूप चंद्र पांडे उत्तर प्रदेश के फॉर्मर चीफ सेक्रेटरी, इनको आज इलेक्शन कमिश्नर बना दिया गया है। तो कुल मिलाकर जो योगी महाराज की सरकार से उत्तर प्रदेश के ब्राह्मण समाज में एक नाराजगी थी और लगता था कि शायद कांग्रेस पार्टी की तरफ उसका झुकाव न हो जाए, शायद अखिलेश यादव की पार्टी की तरफ उसका इस चुनाव में झुकाव न हो जाए योगी महाराज से नाराजगी की वजह से, उसको BJP और RSS ने बैलेंस करने की कोशिश की है। लेकिन एक बात बिल्कुल साफ है कि RSS और BJP इंक्लूडिंग नरेंद्र मोदी जी और शाह जी, ये अब कोई जोखिम नहीं ले सकते कि योगी महाराज को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद से हटाएं। ये तो कल्पना फिलहाल नहीं की जा सकती। लेकिन एक दूसरी कथा भी मैं सुनाकर अपनी बात खत्म करता हूं आज। एक और किस्सा हुआ है उत्तर प्रदेश में कि पिछले दिनों राधा मोहन सिंह जो केंद्रीय मंत्री थे उत्तर कैबिनेट में, एनडीए जो आ, मोदी जी की अगुवाई वाला जो पहला कार्यकाल था उसमें कृषि मंत्री, आजकल वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं और उत्तर प्रदेश के इंचार्ज हैं। जब दत्तात्रेय होसबोले साहब RSS के सेकंड मैन जब वहां थे और बीएल संतोष वहां थे, तो राधा मोहन सिंह भी पहुंचे थे लखनऊ। राधा मोहन सिंह जी ने तमाम नेताओं से मुलाकात की, लेकिन राज्यपाल से भी वो मिले और राज्यपाल को बताया जाता है कि उन्होंने एक लिफाफा दिया। कहा जाता है, हमारे जो सूत्र बताते हैं कि वो लिफाफा केंद्र की तरफ से भेजा गया था। उस लिफाफे में क्या था कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता। लेकिन उस लिफाफे के पाने के बाद राजभवन ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी। अब देखना है कि उसका क्या अर्थ निकलता है। तो दोस्तों आज बस इतना ही कि उत्तर प्रदेश की सियासत में जो पेंच फंसा हुआ था उसको एड्रेस करने के लिए गुजरात की जो टीम है वो और गोरखपुर की जो टीम है वो, गुजरात बनाम गोरखपुर का ये जो मामला है, गांधीनगर बनाम गोरखपुर का जो ये मामला है, वो कौन क्या कर रहा है, बड़े दिलचस्प नज़ारे सामने आ रहे हैं। 2022 के मार्च महीने यानी इलेक्शन जो विधानसभा का होगा उसके पहले क्या-क्या होगा उत्तर प्रदेश में, देखते रहिए, मजा लीजिए। लेकिन मत भूलिए कि जात पात की राजनीति को जो लोग नाक भौं सिकोड़ते थे, जिस पर कहते थे कि हम तो हिंदुत्व, हिंदू धर्म, हिंदुत्व, इसकी बात करने वाले लोग हैं, जात पात वाले नहीं हैं। अब जात पात को कैसे और आगे भी करते थे, पहले भी करते थे, लेकिन छुपाते थे, लेकिन अब खुलेआम डंके की चोट पर कर रहे हैं। और भोपाल में तो कमाल हो गया, भारतीय जनता पार्टी ने कल कार्य समिति के लोगों की जो सूची जारी की BJP, उसमें नेताओं के जितने नाम हैं इंक्लूडिंग सिंधिया, शिवराज सिंह चौहान, सबके नाम के आगे उनकी जाति लिखी हुई थी। फिर बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर उसको डिलीट किया गया, फिर नई सूची जारी की गई। तो जात पात का ये जो खेल है, हिंदुत्व की सबसे बड़ी पार्टी देश की जो अपने को कहती है, वो भी कैसे खेल रही है, वो भी उदाहरण है। तो इसीलिए मैंने कहा कि 2022 तक देखते रहिए कि जात पात की राजनीति को कैसे BJP हिंदुत्व पार्टी, जो हिंदुत्व से काम नहीं चल रहा है, क्योंकि सरकार की विफलताएं, योगी महाराज की विफलता ही केवल नहीं, मोदी जी की विफलता भी कोरोना के मोर्चे पर जो है, उससे कैसे अपने को बचाएं, जनाक्रोश से कैसे बचाएं, असल कहानी यह है। बस इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।